हेलो, जय श्री राधे। तो भाई कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। तो हम भी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और खुश हैं। तो यहाँ पे मेरा अंदर का सारा झाड़ू हो गया है, झाड़ू वगैरह मैंने अंदर लगा दिया है और अब आई है बाहर की बारी। और ठंड तो इतनी ज़्यादा है ना कि सारे हाथ ठंडे हो चुके हैं, पैर ठंडे हो चुके हैं ना। और ये देखो मैंने जुराब नहीं डाली है क्योंकि उठते ही मैंने झाड़ू पकड़ लिया था, तो मैंने सोचा कि पहले साफ़ सफाई वाला काम कर लूँ। और बाकी जो है वो नीचे की सफाई होनी थी बाथरूम साइड की, क्योंकि हमारे आपको पता ही है बाथरूम वगैरह जो है वो बाहर हैं, नीचे की तरफ को है, तो वहाँ पे जाना पड़ता है। और वहाँ की सारी साफ़ सफाई मेरे हस्बैंड ने कर दी है, क्योंकि ये थोड़ा सा शेड का काम किया था ना, तो सामान वगैरह ऐसे ही बिखरा था, कोई थोड़ा सा लोहा वगैरह सरिया वगैरह तो वो उठाने को रह गया था। तो मैंने ना इनको बोला था मैं क्या आप अपने तरीके से ढंग से रख देना जहाँ भी रखना होगा, क्योंकि बाद में ये मांगते हैं तो फिर मिलता नहीं है मुझे, आ, मतलब मेरा रखा हुआ इनको मिलता नहीं है। तो मैंने कहा आप खुद रखना और ख़ुद ही आ, देख लेना कि कहाँ रखा है, ताकि आपको आसानी से जो है वो मिल जाए। कई बार जो है वो काम कई कुछ करवाना पड़ जाता है ना, तो फिर सामान मिलता नहीं है, तो रखा हुआ हो तो फिर आसानी से मिल जाता है, इनका रखा हुआ इनको मिल जाएगा। <laughs> फिर तो उसके बाद ये ना अंदर जो शेड का काम किया हुआ है ना, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो गया था, मतलब मिट्टी वगैरह हो गई थी जैसे काम कर रहे थे, तो वो चद्दर भी ना ख़राब हो गई थी। आज है वीरवार और आज तो कपड़े धोने नहीं है और ना ही आज लगेगा पोचा, सिर्फ झाड़ू झाड़ू ही लगेगा आज, ना कपड़े ना पोचा। तो मुझे और काम करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा। जैसे आज मैंने सोचा कि गजरेला बनाऊंगी, तो गाजर वगैरह जो उनको कद्दूकस कर लूँगी और फिर गजरेला बनाने के लिए मुझे टाइम लग जाएगा, क्योंकि ऐसा होता है ना कि कपड़े वगैरह धो, पोचा वगैरह लगो तो इतना टाइम नहीं बचता, क्योंकि दिन होते हैं छोटे और फिर धूप में बैठो थोड़ी देर बाहर एक दो घंटे के लिए आराम करो और फिर शाम का टाइम आ जाता है और फिर शाम को ठंड लगती है और फिर अपना मतलब शाम का खाना खुना बनाने का आ, काम शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे ना अब मैं झाड़ू वगैरह लगा चुकी हूँ और ये रख दिया है मैंने कुंभ भर के पानी का। तो आते जाते आ, मतलब जो भी जैसे सुबह भी इन्होंने जाना होता है ना, कोई भी जाता है मतलब, तो सुबह सुबह जो है वो कुंभ भर के रख देना चाहिए अपना झाड़ू वगैरह लगाने के बाद। तो ये यहाँ पे मैं इनको बना रही हूँ आलू का परांठा और इनको नाश्ते में दूँगी आलू का परांठा दही के साथ, और दूध का एक गिलास लेते हैं ये नाश्ते में। तो यहाँ पे इनका नाश्ता वगैरह तैयार हो गया। टिफ़िन इनका मैंने पैक कर दिया। टिफ़िन में मैंने आपको बताया था कि आ, मैंने ना आपको बताया था कि साग वगैरह जो है वो मैंने बनाया था, तो साग ही आज इनको लंच में दूंगी और नाश्ते में बना इनका आलू का परांठा।
तो यहाँ पे लो जी इनका नाश्ता हो गया तैयार और इनका टिफ़िन भी मैंने पैक कर दिया। अब जाऊँगी मैं नहाने और नहा धो के आ गई हूँ मैं यहाँ पे मेरी पूजा हो गई है स्टार्ट। अब मैं पूजा करूँगी, उसके बाद जो है वो मैं नीचे तुलसी जी को भी पानी देने जाऊँगी और उसके बाद फिर इनको भोग लगेगा बांकू जी को। तो ये सुबह सुबह काम हो जाए ना पूजा पाठ का और सारा झाड़ू वगैरह लग जाए ना तो पूरा दिन आराम से निकल जाता है और बहुत ही सुकून मिलता है दिल को कि हमारा सारा काम जो है वो आ, मतलब ठीक से हो गया और टाइम से हो गया। तो पूजा पाठ करना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि पूजा पाठ करने से जो है वो माइंड पॉजिटिव रहता है और फुल एनर्जी के साथ हम और कामों को भी कर सकते हैं। अगर हम पूजा पाठ सुबह सुबह कर लें, भगवान का नाम ले लेना तो मन एकदम से मतलब खुश हो जाता है और जितने भी घर के काम होते हैं ना उनको भी फुल एनर्जी से हम कर सकते हैं। उसके बाद जी हम मैं आ गई हूँ नीचे धूप में बैठी हूँ और आज गजरेला बनाने का बहुत ज़्यादा मन था। गाजरें ले आए थे, दो दिन हो गए थे गाजर को ले आए लाए हुए। तो मैं सोच रही थी कि वीरवार को कपड़े नहीं होंगे तो एक्स्ट्रा काम मतलब कर लूँगी मैं। तो एक दो काम मेरे और थे जो मुझे करने थे लेकिन वो भी मैं नहीं कर पाई। अब मैं उनको देखती हूँ कि सैटरडे या संडे तक करती हूँ उन कामों को, क्योंकि मुझे अलमीरा वगैरह साफ़ करनी है अपने कपड़े मेरे सारे अलमीरा में इधर से उधर हो गए हैं, सर्दियाँ गर्मियों के सारे इकट्ठे हो गए हैं, स्वेटर सूट हैं, तो वो अलमारी मुझे करनी है लेकिन मुझे अभी टाइम नहीं आ, मिल रहा है क्योंकि मैं थोड़ा सा बिज़ी हूँ, एक ऐसे ही थोड़े से उलझी हूँ कामों में। और फिर उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ ऊपर, शाम का टाइम हो गया है और मैं यहाँ पे आटा वगैरह गूंदने लगी हूँ। आटा गूंद के रख लूँगी और जब वो आएंगे तभी मैं चपातियाँ लगाऊंगी, क्योंकि गर्म गर्म ही खानी होती हैं, दो बंदे हैं तो पहले ही क्या बना के रखनी। सब्जी वगैरह बना लूँगी, दाल बनाऊँगी और चपाती मैं गरम गरम उसी टाइम में लगाऊंगी। मैक्स को बना के आ, कभी बना लेती हूँ पहले, अगर मतलब जैसे उसको भूख लगी हो ना तो वो खड़ा हो जाता है सामने, मुझे पता चल जाता है, चूँ चूँ करता है कि मुझे भूख लगी है, बस उसको फिर आ गया वो मेरे पास तो मैं उसको बना दूँगी चपातियाँ। नहीं आया तो उसको फिर अपने साथ ही बनाऊँगी बाद में ही, क्योंकि बाद में भी तो उसको फिर देखना होता है कि ये क्या खा रहे हैं, तो फिर देखता है वो, तो आ, उसी टाइम खिलाऊँगी उसको। ज़्यादा भूख लगी हो तो वो पहले भी खा लेता है। तो अब यहाँ पे मेरा वैसे मैक्सिमम सारा काम ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मुझे गजरेला बनाना था तो वो मैंने रख दिया हुआ गैस पे चढ़ा दिया है। रेसिपी मैं उसकी नहीं नहीं दी आपको, क्योंकि मैंने एक बार पहले भी आपसे रेसिपी शेयर की है, एक पुरानी वीडियो होगी तो उसमें मैंने रेसिपी शेयर की थी गजरेले की। तो इस बार जो है वो मैं गजरेले की रेसिपी आपको नहीं दूंगी और काम तो सारा मेरा ख़त्म हो ही चुका है, बस चपातियाँ रही हैं बनाने को, वो मैं बनाऊँगी अब जब वो अब आएंगे। तो यहाँ पे मेरा गजरेला वैसे बन के तैयार हो ही गया है। और ना अब वैसे भी ठंड में बहुत ज़्यादा मतलब ठंड, हाथ बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं, पानी के साथ तो मन नहीं करता है कि हाथ लगाऊं, लेकिन क्या करना, बर्तन तो धोने ही पड़ेंगे और कपड़े भी धोने ही पड़ेंगे। ये काम तो सारे वही ड्यूटी है तो तो करनी ही पड़ेगी। कपड़े बर्तन तो जहाँ मन नहीं करेगा वो भी काम करना पड़ता है। ठंड होगी तो फिर क्या कर सकते हैं, काम तो काम है, वो तो डेली रूटीन के जो काम होते हैं वो तो करने ही पड़ते हैं। तो ये यहाँ पे मेरा गजरेला मैक्सिमम बन ही चुका था, बस थोड़ा सा दूध बचा था इसमें मतलब सूखने को, वो भी हो जाएगा। और अब इसको मैं दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी, फिर जब दिल करा करेगा तब खा लिया, थोड़ा थोड़ा निकाल के गर्म करके। और गजरेला तो सर्दियों में इतना टेस्टी लगता है ना, और जब खाना खा लेना उसके बाद थोड़ा सा कटोरी में लेके जो गरम गरम खाते हैं ना तो उसका तो मज़ा ही कुछ और आता है और बहुत दिल करता है सर्दियों में गजरेला खाने का। तो गजरेला तो मैं भी खाती हूँ, लेकिन ये बल वगैरह तो मुझे इतना टेस्टी नहीं लगता है, उसको मैं बहुत कम खाती हूँ। तो बल भी बनाया था जो मैंने रेसिपी शेयर की थी आपसे, वो तो बेटा ले गया, लेकिन थोड़ा बहुत बचा है तो वो तो वैसे ही रखा है। तो मुझे गजरेला अच्छा लगता है और बल इतना अच्छा नहीं लगता। तो बस यहाँ पे मेरा सारा काम ख़त्म हो चुका है, वो भी खाना खाने के बाद नीचे चले गए हैं। और यहाँ पे मैं गैस को क्लीन कर रही हूँ। और अब टाइम भी नौ, साढ़े नौ बज चुके हैं, रात को लेट हो जाते हैं सोने, क्योंकि तो आठ, साढ़े आठ बजे कभी जल्दी भी आ जाते हैं ना तो लेट हो जाते हैं फिर, तभी सुबह मैं लेट उठती हूँ। और ये है अगले दिन की क्लिप, मतलब आज की क्लिप शुक्रवार की। और ये यहाँ पे मैं जा रही हूँ मार्केट हमीरपुर, क्योंकि मैंने बताया था ना कि मुझे पौधे वगैरह लाने हैं थोड़े से, और और भी मुझे एक दो काम थे, मुझे वो भी करने थे। और मैं गई थी नर्सरी, वहाँ से ले आई मैं, दो तीन ही मुझे प्लांट मिले हैं, बाकी मैं बाद में लाऊंगी। तो यहाँ पे मुझे भूख भी लग पड़ी थी साथ में, फिर मैं दोपहर को जो है वो मैंने बर्गर लिया और गाड़ी में ही मैं खाते खाते आ गई। तो बस आ, ये है शाम का टाइम, आज का टाइम मतलब। तो अभी जो है वो मैं चाय पीऊँगी, पाँच बज गए थे, लेट हो गई थी मैं हमीरपुर से आते आते। और मुझे ना प्लांट जो मिले हैं वो दो तीन तीन पौधे लाई हूँ, मैं कल शेयर करूँगी कल की वीडियो में आपसे कि मैं कौन कौन से प्लांट लाई हूँ, क्योंकि मुझे आ, मिले ही नहीं वहाँ पे। उन्होंने बोला कि दस कर दिन के बाद आना तो नए प्लांट आएंगे और तो जो पॉट होते हैं ना वो भी नए आएंगे, तो आप तब देखना। तो फिर उसके बाद जो है मैंने अपने लिए चाय वगैरह बनाई और चाय पीऊँगी तो थोड़ा सर दर्द जो है मेरा ठीक हो जाएगा। सर में बहुत दर्द लगी थी क्योंकि लेट हो गई थी और थक गई थी, आज पूरा दिन बहुत ज़्यादा काम था मुझे। और यहाँ पे फिर मैं चाय वगैरह पीने लगी हूँ और चाय पीने के बाद मैं थोड़ी देर रेस्ट करूँगी।
ऐसा नहीं है कि वहाँ पे प्लांट नहीं थे और <coughs> पॉट भी नहीं थे, क्योंकि थे तो बहुत ज़्यादा, लेकिन प्लांट जो थे वो ना जैसे अभी सर्दियों के दिन है तो ओस वगैरह पड़ती है ना, तो वो थोड़े से जल गए थे, तो मुझे वो अच्छे नहीं लग रहे थे। तब उन्होंने बोला कि दस के दिन के बाद आना, तब आपको अच्छे अच्छे प्लांट मिल जाएंगे और गमले भी मतलब बहुत सुंदर सुंदर आएंगे, हैंगिंग वाले गमले। बस जी यही थी मेरी मॉर्निंग टू इवनिंग का रूटीन जो मैंने आपसे शेयर किया। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे जी।